Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में देखें हम एकदम सिंपल सीधी पट्टी की हेल्प से कान्हा की ये ड्रेस बनाने वाले हैं। ये दोनों स्लीव है और ग्रीन कलर वाली ये कैप है, नीचे की फ्रिल आपको समझ ही आ रही होगी। चलिए अब मैं इसे पहना के दिखाती हूँ कान्हा को कि आपको कैसे पहनाना है। बस यहाँ पे इसकी कैप हमें थोड़ी सी सिलनी है, चलिए सिल के फिर पहना के दिखाती हूँ, फिर बनाना बताऊँगी। अब देखिए मैंने यहाँ इसकी कैप सिल दी। अब चलिए कान्हा को पहना के दिखाती हूँ। ये दो नंबर के कान्हा है, दो नंबर के कान्हा को पहना रही हूँ, बट सेम ये ड्रेस एक नंबर को भी आ जाएगी। ये देखें इसी में हमारी अटैच जो है वो कैप भी है, तो ईजिली आप बना के पहना सकते हैं। बहुत आसान है इसे बनाना, इसे बनाने में आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी, एकदम आसानी से बन के रेडी हो जाती है। सिंपल सीधा सा आपको बुनना है, बहुत आसान तरीका मैंने बताया है इसे बुनने का। यहाँ पे इसकी कैप को हम थोड़ा सा सेट करेंगे और आगे से भी इसे हम थोड़ा सा सेट करेंगे। ये देखें ये इस तरह से आएगी। बहुत सुंदर सी ये ड्रेस है और इजीली बन के रेडी हो जाती है। आप चाहे तो इसके फ्रिल को सेट भी कर सकते हैं। आप देखिए ये पीछे से भी पूरी कवर है, कहीं से भी यहाँ पे ठंड नहीं लगेगी कान्हा को। तो देखिए इस तरह से आप भी इसे बनाएं अपने कान्हा के लिए। चलिए स्टार्ट करती हूँ वीडियो और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। ये ड्रेस आप एक और दो नंबर के कान्हा को पहना पाएंगे। अभी मैंने इसे दो नंबर के कान्हा को पहनाया हुआ है। ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे दो कलर का ऊन लिया है। दोनों हमारा ओसवाल का बेबी सॉफ्ट ऊन है, थ्री प्लाई का हमारा ऊन है। ये जो आप बेबी पिंक कलर देख रहे हैं ये मेरे पास इतना ही बचा था, तो मैंने सोचा यूज़ कर लेती हूँ क्योंकि ये कलर कॉम्बिनेशन भी अच्छा लग रहा है। तो चलें स्टार्ट कर सकते हैं। इसकी जगह पे आप नॉर्मल ऊन भी ले सकते हैं। यहाँ पे जो सिलाई मैंने ली है वो मैंने नौ नंबर में ली हुई है। सबसे पहले हमें फंदे डालने हैं। कैसे डालेंगे ये देखिए, ये ऊन के ऊपर सिलाई रखनी है और ये इस तरह से करके हमें फंदे को डालना है। ये हमने एक फंदा डाला, ये हमारा दूसरा फंदा, ये तीसरा फंदा, ऐसे करके हमें यहाँ पे फंदे डालने हैं। चलिए डालती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे पंद्रह फंदा डाल दिया है। अब हम इसे बुन देंगे उल्टा उल्टा। ये इस तरह से करके हमें बुनना है। ये देखें यहाँ पे जो छोटा वाला ऊन है इसे हम इसी में ऐसे करके दबाते जाएंगे, ये इस तरह से। एकदम इजी है। अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आसानी से आप बना सकते हैं। तो चलिए मैं इसे ऐसे ही उल्टा उल्टा बुनती हूँ। और ये जो छोटा वाला ऊन है अब हम इसे फंसाना बंद कर देंगे। हमने इसे चार से पाँच फंदों तक दबा दिया है। अब हमारी बुनाई खुलेगी नहीं। हम अब अपने छोटे वाले ऊन को कट कर सकते हैं। और देखिए आगे के फंदों को हम नॉर्मल उल्टा उल्टा बुन लेंगे। ये हमारी पहली सिलाई चल रही है उल्टी उल्टी। हमें इसे उल्टा उल्टा बुन के थोड़ा लंबा करना है। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे पांच सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बुन दी है। अब हम यहाँ पे फंदे को घटाएंगे। कैसे घटाना है ये देखिए, एक फंदा उल्टा बुनना है, दूसरा फंदा उल्टा बुना, तीसरा फंदा उल्टा बुना। तीन फंदा उल्टा बुनने के बाद हमें तीन फंदा घटाना है। तो देखें, दो फंदा एक साथ लेके एक बार बुना तो एक फंदा घट गया। अब इस फंदे को भी इसी सिलाई में लेंगे, इसके साथ एक और लेंगे, ये दोबारा हमने बुना तो दो फंदा घट गया। फिर इस फंदे को इसी सिलाई में लेंगे, इसके साथ एक और लेंगे, तिबारा बुना तो हमारा तीन फंदा घट गया। अब फिर हमें बीच में तीन फंदा चाहिए, तो देखिए एक फंदा हमारे पास सिलाई में है ही, ये दूसरा फंदा और ये हमारे पास तीसरा फंदा। फिर हमें तीन फंदा घटाना है, तो देखिए इस तरह से दो फंदा हम एक साथ बुनेंगे, फिर इस फंदे को भी इसी सिलाई में लेंगे, इसके साथ एक और लिया, दूसरा फंदा घट गया, फिर वही चीज़ ये हमारा तीसरा फंदा घट गया और फिर जो बचे हैं फंदे उसे बुन लेंगे। तो देखिए हमने जितने फंदे घटाए थे उतने ही उतने हमारे यहाँ तीन भाग में डिवाइड हो गए हैं। तीन फंदा हमारा उल्टा, तीन फंदा घटा है, फिर तीन फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा घटा है और फिर हमारा ये तीन फंदा उल्टा। अब अगली ही सिलाई में हम फंदे अपने बढ़ा लेंगे, जितने फंदे थे हमारे पास हम उतना कर लेंगे। तो यहाँ पे ये होल आ जाएगा, कान्हा को पहनाने में इजी रहेगा ये, इसी रास्ते कान्हा की स्लीव आएंगी। तो अब ध्यान से देखिए कि कैसे फंदे को बढ़ाना है। जो आपके फंदे हैं पहले तो इन्हें नॉर्मल उल्टा उल्टा बुन दीजिए। ये देखिए ये हमने यहाँ पे नॉर्मल उल्टा उल्टा बुन लिया है। अब हमें यहाँ पे तीन फंदा बढ़ाना है, तो हम कैसे बढ़ाएंगे आप वो देखिए। अपनी ये जिस सिलाई में हमने फंदे को अभी बुना है, ये देखिए ऊन है, यहाँ इसी सिलाई में हम फंदे को बढ़ा लेंगे। इस तरह से उंगली में लपेटा, यहाँ पे डाल दिया। देखिए एक फंदा हमने बनाया, फिर हमने किया दूसरा फंदा बनाया, हल्के हाथों ही फंदा बनाएगा, बहुत टाइट खींच खींच के मत बना दीजिएगा। ये तीसरा फंदा, देखिए यहाँ पे हमने तीन फंदे बना लिए हैं। अब फिर हम इधर जो तीन फंदे हैं उन्हें नॉर्मल उल्टा उल्टा बुन देंगे और फिर यहाँ पे हम तीन फंदे बनाएंगे। ये देखें एक दो तीन, फिर से हमारे पास ये पंद्रह के पंद्रह फंदे हो गए। जितने फंदे हमने डाले थे उतने हमें फिर से मिल गए हैं। अब हम इसे नॉर्मल उल्टा उल्टा बुनेंगे। तो चलिए बुन के दिखाती हूँ। ये हमने जो फंदे बनाए हैं अभी थोड़े से वो टाइट होते हैं, ये देखिए, इसीलिए हम ढीला ढीला डालते हैं। मैंने देखिए ढीला ढीला डाला है तो ये नॉर्मल जैसे हम बुनते हैं वैसे ये आ जा रहे हैं, हल्का सा फैलते हैं ये। अब ये एक सिलाई आप बुन लेंगे तो उसके बाद ये एकदम नॉर्मल हो जाएंगे। ये देखिए ये इस तरह से हमें बुन देना है पूरी सिलाई। ये देखें ये हमारी स्लीव बनाने के बाद पहली सिलाई है। ये इस तरह से बुन रहे हैं। ये देखिए ये हमने जो फंदे बनाए थे वो वाले आ गए हैं। तो ये थोड़े से फैलते हैं, आप देखिए नीचे से फैल गया है, तो फैलेगा तो ऊपर से टाइट हो जाएगा।
ये इस तरह से, बस ये हमने पहली सिलाई बुन दी। इसी तरह हम आगे की सिलाइयाँ और बुनेंगे। चलिए बुनती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। देखिए दो होल हमारा बन गया है ये स्लीव के लिए। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे तीन सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बुन दी है। पहली सिलाई मैं आपके सामने बुनी रही थी, उसके बाद मैंने दो सिलाइयाँ और बुन दी है। अब यहाँ पे हम अपना दूसरा कलर लगाएंगे। तो मैं ये अपना ग्रीन कलर लगा लेती हूँ। देखिए कलर कैसे ज्वाइंट किया जाता है, ये इस तरह से करके हम जोड़ते हैं और ये जो दोनों ऊन है दोनों एक साथ पकड़ के बुनते हैं। अब ये नहीं कि डबल ऊन से बुन दिया तो दो फंदा हो गया, ये हमारा एक ही फंदा रहेगा। हम इस तरह से इसे बुन लेंगे। ये देखें एकदम इजी है, आसानी से आप इसे बना सकते हैं, आपको बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये देखें ये इस तरह से नॉर्मल उल्टा उल्टा हमें बुन देना है, ये ऐसे करके। तो ये पूरी सिलाई हम उल्टी उल्टी बुनेंगे और अगली ही सिलाई में हमारे फंदे जो हैं वो बढ़ेंगे। हम अपने फंदे को डबल कर लेंगे। तो डबल कैसे करना है आप देखिए, पहला फंदा हम इस तरह से ऐसे सीधा बुनेंगे, ये हमने सीधा बुना। अब यहाँ से ऊन को आगे की साइड लेके आना है और अगला फंदा भी सीधा बुनेंगे, बट देखिए ऊन आगे की साइड है तो ये इस तरह से जाएगा। ये देखिए ये नेट बन गई हमारी। जब नेट बनती है तो एक फंदा बढ़ता है एक नेट बनाने पे। अब देखिए फिर फ्रंट पे लाएं, फिर अगले फंदे में नेट बना दीजिए। तो फिर देखिए हमारा फंदा बढ़ गया। इसी तरह से करके हम अपने सभी फंदे में यहाँ पे नेट बनाएंगे। चलिए बनाती हूँ, फिर आगे बताऊँगी हमें क्या करना है। देखिए हमने अपने सभी फंदे में नेट बना ली है। अब हम फिर से उल्टी साइड आ गए हैं। तो अब हम यहाँ पे अपना ये दूसरा वाला कलर लगाएंगे। दो दो सिलाई एक एक कलर से बुनना है। ये देखें ये इस तरह से नॉर्मल हमें उल्टा उल्टा बुन देना है। ये देखें ये जो हमारे नेट के फंदे होते हैं देखिए थोड़े से फैल के आते हैं, तो इसे आपको स्किप नहीं कर देना है, आप इसे भी इस तरह से बुनते चले जाइए। तो चलिए मैं यहाँ पे ये पूरी सिलाई इसी तरह से बुनती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी हमें क्या करना है। ये देखिए हमने उल्टा उल्टा बुन दिया, फिर से हम सीधी साइड आ गए हैं। फिर हमें यहाँ अपने सभी फंदे में नेट बना लेनी है। ये देखिए एक फंदा हमने सीधा बुना, यहाँ से इसे फ्रंट पे लाएंगे और अगले फंदे में नेट बना लेंगे। फिर फ्रंट पे लाइए, फिर अगले फंदे में नेट बना लीजिए। इसी तरह से हम ये पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी मैं क्या करना। ये देखिए हमने बुन दिया, फिर से हम उल्टी साइड आ गए हैं। अब हम यहाँ पे अपना ग्रीन कलर से उल्टा उल्टा बुनेंगे, फिर सीधी साइड आएंगे तो सभी फंदे में नेट बनाएंगे। अब इसी तरह से हमें इसे लंबा करना है। चलिए करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने इतना बुन दिया है। यहाँ पे देखिए ग्रीन वाले में हमने एक सिलाई में अपने फंदे को बढ़ाया है, फिर पिंक वाले में हमने एक सिलाई में फंदे को बढ़ाया है, फिर ग्रीन वाले में हमने फंदे को बढ़ाया है। अब यहाँ पे भी हमने उल्टी साइड उल्टा उल्टा बुन दिया, हम सीधी साइड आ गए हैं, बट अब हमें फंदे नहीं बढ़ाने। हमने टोटल तीन सिलाई में फंदे बढ़ाए हैं। अब यहाँ पे हम इसे नॉर्मल उल्टा उल्टा तीन चार सिलाइयाँ बुनेंगे, फिर घटा लेंगे। ये देखें कोई फंदे नहीं बढ़ने अब हमारे, ये इस तरह से हमें बुन देना है। तो चलिए मैं उल्टा उल्टा बुनती हूँ इसे दोनों साइड से, फिर आगे आपको बताऊंगी कि हमें क्या करना है। ये देखिए ये इस तरह से हमारा आएगा।
ये देखिए मैंने यहाँ पे उल्टा उल्टा इसे पाँच सिलाइयाँ बुन दिया है। अब हम इसे छठी सिलाई में घटाएँगे। तो देखिए दो फंदा हमने एक साथ लेना है और बुन देना है। फिर इस फंदे को भी इसी सिलाई में लें, इसके साथ एक और फंदा लें और बुन दीजिए। फिर वही चीज़ करनी है। ये देखें इसी तरह से हम यहाँ पे इसे घटाते जाएँगे। लास्ट में हमारे पास सिर्फ एक फंदा बचेगा। तो चलिए जब एक फंदा बचेगा तो आपको नॉट डालना बताऊंगी कि हमें नॉट कैसे लगानी है। अब देखिए यहाँ पे लास्ट में हमारे पास सिर्फ एक फंदा बचा है। हम क्या करेंगे, इसे ऐसे फैलाएंगे। फैलाने के बाद इसमें इस तरह से दो उंगली डालिए, यहाँ से ऊन को इस तरह से निकाल के खींच लीजिए। बस हो गया। यहाँ से कट कर देना है। कट करने के बाद खींच लेंगे। ये हमारी जो ड्रेस है वो देखें इस तरह से रेडी हो गई है। बहुत खूबसूरत लगती है और इसे पहनाना भी बहुत इजी है। अभी हमें यहाँ पे डोरी बना के डालनी है। ये देखिए मैंने यहाँ पे डोरी डालने के लिए सोचा था नेक पे, बट नेक पे हम कैप बना लेते हैं तो हमारा दोनों काम हो जाएगा। हमें अलग से कैप नहीं बनानी पड़ेगी। और छोटे कान्हा की पोशाक है तो अक्सर हमारी जो कैप वगैरह है इधर उधर हो जाती है। तो हमें देखिए क्या करना है, हम यहाँ पे फंदे उठाएंगे। जो हमने यहाँ से देखिए पंद्रह फंदा डाल के स्टार्ट किया था, तो यहाँ से ये इतनी दूर थोड़ा थोड़ा लगभग हाफ हाफ इंच के करीब में इधर से और इधर से छोड़ देना है। और देखिए ये इस तरह से हमें फंदे को उठाना है। यहाँ पे हम ये देखिए ये ऊन अपना ग्रीन वाला लगाएंगे और इस तरह से फंदा उठाएंगे। देखिए हमने एक फंदा निकाला, थोड़ा सा और आगे डाल के हम इस तरह से करके अपना दूसरा फंदा निकालेंगे। ये ऐसे, ये देखिए बहुत इजी है, आसानी से आप कर सकते हैं। फिर थोड़ा आगे डाल के हम तीसरा फंदा निकालेंगे। तो चलिए मैं यहाँ से और यहाँ तक निकालती हूँ, फिर आगे बताऊंगी हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे फंदा उठा लिया। टोटल दस फंदे हमारे उठे हैं, बट हमें बारह फंदा चाहिए। तो देखिए स्टार्टिंग और एंड में हम एक एक फंदा बढ़ा लेंगे। ये इस तरह से सिलाई को लगाना है, सीधा जैसे बुनते हैं ये इस तरह से किया। अब देखिए ये फंदे को मैंने गिराया नहीं, यहाँ से हम ऊन को आगे लेके आएंगे और इसी में हम एक फंदा और बुन लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारा फंदा जो है वो बढ़ गया। बढ़ने के बाद इसे पीछे ले जाइए, बीच के सभी फंदों को नॉर्मल सीधा सीधा बुन दीजिए। पहली सिलाई हम इसी तरह से बुनेंगे और इसके बाद हमारी जितनी सिलाइयाँ आएंगी वो हमें नॉर्मल उल्टा उल्टा बुनते चले जाना है, ना ही घटाना है ना बढ़ाना है। ये देखें ये इस तरह से हम बुनेंगे। लास्ट फंदा आपको दिखा देती हूँ बढ़ा के कि कैसे बढ़ाना है। अब देखिए लास्ट फंदा है, ये जैसे हम सीधा बुन रहे थे वो हमने बुना। बुनने के बाद हमने इस फंदे को गिराया नहीं, हम यहाँ से उनको आगे ले आएंगे और इसी में एक और फंदा बना लेंगे। अब हमारे पास बारह फंदे हैं, तो चलिए इन बारहों फंदों को अब मैं नॉर्मल उल्टा उल्टा बुन के लंबा करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी हमें क्या करना है। ये देखिए हमारा पीस यहाँ पे रेडी हो गया है। इसे टोटल मैंने यहाँ पे दस सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बुनी हैं और यहाँ देखिए ऊन थोड़ा सा मैंने एक्स्ट्रा छोड़ दिया है सिलने के लिए। ये देखिए हमारा ऊन है। हमें क्या करना है, ये हमारी सीधी साइड है, सीधी साइड की तरफ इसे मोड़ना है और मोड़ के यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगानी है। चलिए लगा लेती हूँ, फिर मैं आपको इसे पहना के दिखाऊंगी। बहुत ईजी है इसे बनाना।
ये देखिए गाइज़ यहाँ पे जो ड्रेस है मैंने पहना दी है कान्हा को। ये दो नंबर के कान्हा है, दो नंबर के कान्हा को पहनाई है। बट ये सेम ड्रेस जो है वो एक नंबर को भी आ जा रही है तो आप इसे एक नंबर को भी पहना सकते हैं। और काफ़ी छोटी सी आप देखिए, बहुत बड़े घेर की नहीं मैंने बनाई है, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के मंदिर में इतनी जगह ही नहीं होती है कि बड़े घेर की पोशाक पहना के कान्हा को बिठा पाएँ। तो वही देखते हुए मैंने छोटे ड्रेस की बनाई। आप लोग काफ़ी टाइम से कमेंट भी कर रहे थे। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप पसंद आई होगी आपको। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अब मैं आपको मिलूँगी इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।